नमस्कार, एक बार फिर आपका स्वागत है। और इस वीडियो में मैं आपके साथ बात करूंगा एक बहुत ही प्रचलित शब्द की जिसका नाम है quantum healing. जी हाँ फ्रेंड्स, इसमें दो शब्द हैं, quantum healing, और आपने इन वर्ड्स को ज़रूर सुना होगा और अगर पहली बार भी सुन रहे हैं तो भी ऐसी कोई बात नहीं। जब हम quantum healing की बात करते हैं तो एक बुक आई थी 1989 में और उस बुक का नाम, I mean author थे doctor Deepak Chopra. Doctor Deepak Chopra basically एक डॉक्टर भी हैं और एक आध्यात्म स्कॉलर भी हैं और ये अमेरिका में रहते हैं। और उन्होंने ये किताब लिखी थी जिसका नाम है quantum healing. ये पूरे वर्ल्ड में बड़ी पॉपुलर हुई और इसमें उन्होंने कुछ ऐसे रेफरेंस दिए कि की बात कही और उन्होंने इस बुक का नाम रखा quantum healing. अब यहाँ पर दो शब्द हैं, एक है क्वांटम और एक है हीलिंग। अगर ये दोनों शब्द भी आप पहली बार सुन रहे हो, मुझे लगता नहीं कि हीलिंग जैसा शब्द आपने पहले नहीं सुना होगा, सभी ने सुना होगा। फिर भी मैं इन दोनों शब्दों को जोड़ता हूं। क्वांटम वर्ड लिया गया है भौतिक विज्ञान से, जिसका मीनिंग होता है कि किसी भी वस्तु का जो लास्ट सूक्ष्म कण होता है उसे हम क्वांटा कहते हैं, उस पार्ट को हम क्वांटा कहते हैं। फॉर एग्जाम्पल, जब प्रकाश आप तक आता है, जब इसे देखा गया तो पहले ये माना गया कि ये तरंगे मात्र हैं, लेकिन फिर पाया गया ये तरंगे नहीं हैं, प्रकाश के कण हैं। जिस तरह से हर एक शब्द, I mean पदार्थ के कुछ न्यूट्रॉन होते हैं, प्रोटॉन होते हैं, इलेक्ट्रॉन होते हैं, तो इसका भी एक कण है फोटोन, और उसे ही हम क्वांटम फिजिक्स में पढ़ते हैं। हम इतनी तो बात नहीं करेंगे कि मैं फिजिक्स की नॉन लोकेलिटी सिद्धांत बताऊं आपको, ये उसके लिए नहीं है। बेसिकली quantum healing का मीनिंग है, हीलिंग का मीनिंग होता है कि आप अपने शरीर को फिर उसी अवस्था में ले आएं जो उसकी नेचुरल स्वस्थ अवस्था थी, और यहां पर आप उसके क्वांटम लेवल पर जाएं। अब हम ये मानेंगे कि अगर हम क्वांटम लेवल पर जाएंगे तो हम ये मान लेंगे कि शरीर का जो लास्ट पार्ट है वो हमारी सेल है, पर इसके भी परे कुछ देखा गया है और वो है कि हमारे अंदर बेसिकली एक नेटवर्क है, और वो नेटवर्क है, आप यूं समझिए, इंटेलिजेंस का। हम पूरी तरह से एक इंटेलिजेंस को जीते हैं और हमारी बॉडी में, हमारे माइंड में एक इंटेलिजेंस यानी कि एक बुद्धि होती है, प्लस यहाँ पर एक energy भी होती है जिसको आप वाइब्रेशंस भी कह सकते हैं। और बेसिकली हमारे जो शरीर है इन्हीं वाइब्रेशंस का एक तरह से नेटवर्क है। और अगर हम इस लेवल पर बात करें तो अगर हम इनको हील करें तो हम किसी भी बीमारी को ठीक कर सकते हैं। पर समस्या क्या आती है, अगर इस वक्त आप मेरी वीडियो देख रहे हैं और मान लेते हैं आपको माइग्रेन है, तो आपका एक ही सवाल आएगा बार बार, साहब माइग्रेन के लिए एक वीडियो बना दो। अगर आपको अर्थराइटिस है तो आप कहेंगे अर्थराइटिस घुटनों के दर्द की एक वीडियो बना दो। पेट में दर्द है और रेगुलर रहता है तो आप कहेंगे जी पेट के दर्द की एक वीडियो बना दो। यानी कि आप जिस लक्षण से जूझ रहे हैं उस लक्षण से बिल्कुल उतना ही पार पाना चाहते हैं, लेकिन कभी आपने इस बीमारी के परे अपने आप को नहीं देखा। समझने की कोशिश करिएगा। बीमारी को अगर आप ठीक करेंगे तो वो एक एलोपैथी सिस्टम है, लेकिन बीमारी ठीक नहीं होती, आदमी को ठीक किया जाता है। तो आप अगर खुद को ठीक करना चाहते हैं तो ये क्वांटम हीलिंग आपका काम करेगी। तो मैंने आपको बता दिया कि सूक्ष्म लेवल पर आप अपने आप को कैसे स्वस्थ रखें, यह चीजें मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूं। एक एक पॉइंट को मैं बता रहा हूं कि अब आपको क्या करना है। कई लोग इस किताब को पढ़ चुके होंगे तो वो उस किताब से मेरी इस टॉक को कंपेयर करेंगे। ऐसा बिल्कुल मत करिएगा, क्योंकि उस किताब से और अब तक गंगा जी में बहुत पानी बह चुका है, बहुत लोग उसके ऊपर और स्वाध्याय आई मीन अपना अध्ययन कर चुके हैं। हम जैसे लोग भी उससे भी आगे की बात सोचने लगे हैं। यानी कि मैं उसके परे की चीज़ें आपको दे रहा हूँगा। मेरी वीडियो का एक ही लक्ष्य होगा सभी वीडियोस का, कि जो कॉम्प्लिकेटेड या बहुत ही जटिल सब्जेक्ट हैं उनको मैं अपने देशवासियों के लिए बहुत सिंपल बनाकर आपको दे दूं, ताकि आप उसका प्रयोग करें और वो जटिलता आपके सर पर बोझ ना बने। ये मेरी वीडियो का पूरी तरह से एम है। एक एक पॉइंट को मैं समझाऊंगा और आप इन्हें नोट्स बनाइएगा। नोट्स बनाकर आप एक वर्कशॉप तैयार करिएगा अपने घर वालों के लिए, अपने परिवार वालों के लिए, और उन्हें बताइएगा कि देखिए क्वांटम हीलिंग ये होती है। लोग आपके लिए तालियां बजाएंगे, क्योंकि जो चीज़ मैं बता रहा हूँ वो उस किताब के भी परे होगी और मेरा इसमें 28 साल का अनुभव भी होगा। एक एक चीज़ को लेते हैं, लेकिन इससे पहले मैं आपके साथ दो चीज़ें शेयर करूंगा जो बहुत ज़रूरी हैं। ज़रूरी इसलिए हैं कि एक तो ऐसा है कि जैसे ही आप मेरी वीडियो को देखते हैं और कमेंट लेते पढ़ देते हैं या कमेंट पढ़ते हैं लोगों के, वहाँ पर कुछ लोग Ram Verma बनकर अपने नंबर फ्लोट कर रहे हैं कि वो आपको इनवाइट कर रहे हैं कि वो आपकी प्रॉब्लम को सोल्व कर देंगे। वो Ram Verma नहीं है, वो स्पैम है, वो झूठ है। अगर आप मुझसे मिलना चाहते हैं तो मेरी वेबसाइट पर आइएगा, ram verma डॉट कॉम, और ऐसे लोगों से बचिएगा। दूसरी बात, मेरी कुछ एक वर्कशॉप और कुछ एक बुक्स आपके लिए हैं। उनमें से एक ऐसी बुक है जो आपके एक कॉन्फिडेंस लेवल को बढ़ाएगी और आपकी हीलिंग और आपकी पूरी पावर को बढ़ाएगी यूनिवर्स में। उसका नाम है awaken the God of miracles, चमत्कारी शक्तियों को जागृत करें। हिंदी में, इंग्लिश में और गुजराती में ये अवेलेबल है। एक लाख से अधिक लोगों ने इसे डाउनलोड किया है। आप भी इसे फ्री में डाउनलोड कर लीजिएगा। इसका लिंक मैं नीचे दे दूंगा आपके लिए। और इसी के ऊपर मेरी एक वर्कशॉप है Miracle Retreat, उसको दो घंटे के लिए आप जरूर बुक करिएगा, वो आपके बहुत काम आएगी सभी एरियाज में। मेरे बहुत सारे प्रोडक्ट, बहुत सारे कोर्सेज, बहुत सारी और भी वर्कशॉप हैं, उसके लिए आप मेरी वेबसाइट ram verma dot com पर जरूर जाया करें, वहां पर देखा करें कि आपके लिए क्या पॉसिबल है। अब बात करते हैं quantum healing की। पहली तो बात याद रखिएगा, quantum healing यानी कि आप सूक्ष्म लेवल पर जहां बीमारियों के परे हम जा रहे हैं। अब मैं ये नहीं कहूंगा अर्थराइटिस, अरे कोई भी बीमारी हो, चाहे cancer भी हो, आप इसके परे जाइए। जड़ के नीचे भी एक जड़ होती है और उसके नीचे भी कहीं ना कहीं उस जड़ को जो सपोर्ट करता है, आप उस जगह पर जाइए। कभी भी आप एक पेड़ की नेचर को उसके पत्ते काटकर नए पत्ते लगाकर नहीं बदल सकते, हर बार वही पत्ते आएंगे। कब तक लक्षणों को ठीक करोगे? आप अपने mind और अपनी वाइब्रेशंस को समझना शुरू करें। आपके साथ कुछ भी गलत नहीं है। ये बीमारियां याद रखिएगा मात्र एक इनविटेशन है आपके लिए, इसे आज समझ लीजिएगा। याद रखिएगा quantum healing शुरू कैसे होती है। जैसे ही आपकी कोई भी डिजायर है, आप कहते हैं जी मैं स्वस्थ रहना चाहता हूं, मैं खुश रहना चाहता हूं, ये आपकी एक डिजायर है। जिस दिन ये डिजायर आपके बिलीफ के बराबर हो जाए, यानी कि आपका बिलीफ उतना ही बड़ा हो जाए जितनी आपकी डिजायर है, जिस दिन ये इक्वेशन बराबर के बराबर की आ जाएगी, आपका बिलीफ सिस्टम आपकी इस डिजायर को पूरा कर देगा। और याद रखिएगा ये बीमारी में ही नहीं, ये आपके धन में भी काम आता है कि जैसे ही आपकी डिजायर के बराबर आपके अंदर का बिलीफ सिस्टम, यानी कि आपके अंदर की आस्था, आपके अंदर का यकीन, आपके अंदर का विश्वास जो आपके डीप डाउन पड़ा हुआ है, वो इमीडिएटली आपकी हीलिंग का पहला स्टेप होता है। इसे याद रखिएगा। अगर आप अपने आप को हील नहीं कर पा रहे हैं और बीमार पर बीमार हो रहे हैं, समझ लीजिए आपका बिलीफ कहीं छोटा पड़ गया है, यानी कि बिलीफ आपका छोटा पड़ गया है और आपका जो जो डिजायर है वो आपकी बड़ी हो चुकी है, यानी कि आपकी जो प्रॉब्लम है वो बड़ी हो चुकी है और आपका बिलीफ छोटा हो चुका है। और ये बिलीफ बेसिकली कुछ और नहीं है, यही बिलीफ आपकी वाइब्रेशन या energy है। आज इस energy के बारे में ज्यादा बातें करते हैं और एक एक चीज को मैं समझाऊंगा। हर एक पॉइंट में मैं प्रॉब्लम के साथ समाधान भी दूंगा। अगर मैं आपके साथ आठ पॉइंट दूंगा तो आठ ही समाधान दूंगा। एक एक समाधान को सुनिएगा और आप समझ जाएंगे कि अब आप कितनी जल्दी अपने किसी संकट से जो बीमारियों के रूप में आया हुआ है उससे बाहर आ सकते हैं। पहला पॉइंट मैंने आपके साथ शेयर किया कि भाई हम quantum healing में सबसे पहला काम क्या होता है कि हमारा बिलीफ और हमारी डिजायर्स जिस दिन मैच कर जाएं, उस दिन हम अपने आप को हील कर सकते हैं। और ये पाया गया है, जब जब लोगों का यकीन बन गया जिस डॉक्टर पर, भले ही उसकी गोली उसने ना खाई, उसके इंजेक्शन में भले ही पानी हो, वो ठीक होने लगते हैं, जबकि उन्हें कोई गोली नहीं दी गई। जैसे ही उनको किसी विशेष व्यक्ति से प्यार मिलता है, जैसे उनके अंदर कोई आशा जागृत होती है, जैसे ही उन्हें ये पता चलता है कि उनका जीवित रहना बेहद जरूरी है, वो अपनी बीमारियों को ठीक कर लेते हैं। तो निश्चित रूप से कोई ना कोई इन बीमारियों के परे हमारे पास सूक्ष्म लेकिन बहुत ही शक्तिशाली पावर है हमारे पास, जो हमें हील कर सकती है। कमाल की बात मैं आपके साथ बता रहा हूं। दूसरा पॉइंट जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूं इसके बाद फ्रेंड्स, वो ये है कि जो भी आपके पास आया है, जो भी आपके पास अभी आया है, उसे आपने इनवाइट किया है। क्वांटम फिजिक्स ये कहती है कि याद रखिएगा, आपका जो थॉट है, याद रखिएगा, आपका थॉट ही हर बीमारी को इनवाइट कर रहा है। जिस तरह से हर एक आपकी सेल के पास एक रिसेप्टर होता है, एक रिसेप्टर होता है और वो आपके हार्मोन्स वहां जाकर चिपक जाते हैं और वहां पर वो शुगर और बाकी न्यूट्रिएंट को रिसीव करने लगते हैं। ऐसा ही बिल्कुल आपके व्यक्तित्व में है। आपके पास कुछ रिसीविंग एनर्जीज हैं जिनको आप रिसेप्टर कह सकते हैं या रिसेप्टर वाइब्स कह सकते हैं। याद रखिएगा, ये वाइब्स कई बार इतनी निगेटिव हो जाती हैं और ये निगेटिव होकर जैसे ही ट्रेवल करते हैं यूनिवर्स में, ये उन्हीं एनर्जीज को रिसीव करने लगती हैं और जिसको आप कहते हैं जी मैं बीमार हो गया हूं। और जैसे ये बीमारी आती है तो आप बीमारी के लक्षण को दूर करते हैं, जबकि आप इसकी रेस्पॉन्सिबिलिटी लेनी चाहिए आपको कि ये मैंने रिसीव किया है। अगर मेरे पास कुछ भी आया है बीमारी के रूप में तो वो निश्चित रूप से आपने उसे इनवाइट किया है। अगर आप इस वक्त बीमार हैं, चाहे वो आपका माइग्रेन है, अगर आपके पास माइग्रेन आया हुआ है ना, बहुत सारी लेडीज के पास आपको मिलेगा कि माइग्रेन आधा सर फटता है, समझ लीजिएगा आपने अपने जीवन में असुरक्षा के भाव को कभी आमंत्रित किया था, भले ही वो यूनिवर्स आई मीन इवेंट की वजह से हुआ था, घटनाएं घटी थी, और उसी असुरक्षा की भावना की जो वाइब्रेशन थी उन्होंने इस बीमारी को जन्म दे दिया है। मैं एक पार्टिसिपेंट मुझसे कह रहे थे कि बेसिकली उनके कान खराब होने लगे हैं, जबकि सच यह है कि वो अपने ही परिवार में कुछ लोगों की बातें सुनना ही नहीं चाहती, क्योंकि वो पेनफुल बातें हैं रोजाना की। और कहीं उसने एक आई मीन वाइब्रेशन इनवाइट कर ली कि भैया मुझे इनकी बातें ना सुने, मैं तो इनसे बच के रहूंगी, लेकिन बच नहीं सकते, वो तो वही है। तो उनकी इस वाइब्रेशन ने उनको एक बीमारी क्रिएट करनी शुरू कर दी कि चलो हम आपके कान खराब कर देते हैं। कई लोगों को मैंने देखा है जो समय से पहले उनके आंखें बहुत तेजी से खराब होती हैं, और वो कई बार मेरे पास जब काउंसलिंग के लिए आते हैं तो मैं उन्हें ये कहता हूं, कहीं आपने कोई ऐसी चीज तो नहीं चल रही आपके परिवार में या जीवन में जिसे आप देखना नहीं चाहते और वो आपको बार-बार दिखाई दे रही है? और कई बार आपकी इंटेंशन या वाइब्रेशन इस तरह की है कि आप बोल रहे हैं हे भगवान इससे तो अच्छा है मैं इन्हें ना देखूं, मेरी आंख फूट जाए। आंख फूट जाए ये वर्ड नहीं बोला, पर बात तो यही है। याद रखिए, कई बार आप लोगों को जब अपना चेहरा नहीं दिखाना चाहते किसी शर्मिंदगी की वजह से, तो आपकी स्किन खराब होने लगती है। जब आप जिम्मेदारियों को नहीं उठाना चाहते और बोझ आने लगता है तो आपके कंधे खराब होने लगते हैं, आपकी लो बैक पेन हो जाता है। याद रखिएगा, ये सब आपने इनवाइट किया है। समाधान क्या है? समाधान यह है कि आज आप अपने अंदर झांकिए और उन सूक्ष्म संदेशों को पढ़िए जो कहीं आप इनवाइट तो नहीं कर रहे हैं। कहीं ऐसा तो नहीं है कि आप जानबूझकर इन बीमारियों को इनवाइट कर रहे हैं। एक लेडी ने जब मुझसे कहा कि उनके पैरों में बहुत दर्द रहता है और पूरी तरह से मुझे वो लेडी हेल्दी दिखाई दी, तो मैंने कहा आपने घुटनों के ऊपर कुछ कहा तो नहीं? उन्होंने कहा हाँ, आठ साल पहले जब मेरी बेटी की डेथ हुई थी तो मैंने यही सोचा था मेरे तो घुटने ही टूट गए, और उसी दिन के बाद ये घुटने खराब होने लगे। मैंने कहा यही वो आपका क्वांटम थॉट है जिसकी वजह से आपके शरीर ने वही चीज को इनवाइट कर लिया जिसको आप रिसीव कर रही हैं। अगर आप अपने आप को, जो भी लोग अपने आप को पूरी तरह से अनवर्दी मानने लगते हैं, तो वो याद रखिएगा इनवाइट कर रहे हैं एक ऐसी बीमारी को जो उन्हें अनवर्दी बना दे, चाहे वो उनकी स्किन को बिगाड़ दे या फिर इंटरनल वर्ल्ड में ले जाकर पूरी आई मीन गड़बड़ कर दे जिसको वो ठीक ना कर पाए। क्योंकि आपने क्या कहा कि मैं जीने लायक ही नहीं हूं। तो ऐसे कभी भी सूक्ष्म संदेश आप यूनिवर्स को ना दें। ये पहला सॉल्यूशन होगा। अब बात आती है कि अगर ये हम इनवाइट कर रहे हैं तो वो इनवाइट करने वाले कौन से चार बड़े एरिया हैं। चार बड़े एरिया मैं आपके साथ लिखता हूं और ये बड़े एरिया है। नंबर एक, आप क्वांटम थॉट की बात करेंगे आज। किसकी बात करेंगे? पहला है थॉट। आप देखेंगे कि आपके थॉट क्या चल रहे हैं। कहीं ऐसा तो नहीं कि आपके थॉट आप ही के अगेंस्ट जा रहे हैं। आप दिन भर में साठ सत्तर हजार थॉट के एक तरह से कह सकते हैं कि ट्यूब वेल हैं, जिधर से पानी निकलता है ना, तो आपके अंदर से ऐसे थॉट चल रहे हैं। पर उन थॉट में से कई थॉट बड़े बड़े होते हैं जिनके बारे में आपको पता होता है, लेकिन उन थॉट्स के बीच में कई बार जो बहुत माइन्यूट, बहुत ही सूक्ष्म थॉट होते हैं, वो आपके लिए कई बार आपके जीवन को पूरी तरह से डायरेक्शन यानी कि दिशा दे देते हैं। इन सूक्ष्म संदेशों को तुम पढ़ा करो। कहीं ऐसा तो नहीं कि बीच-बीच में आप जा रहे थे किसी भलाई के काम में और आपने अचानक कह दिया यार life is very very I mean uncertain, जिंदगी बहुत ही अनिश्चित है, और बस ये थॉट आया और चला भी गया, लेकिन इस बीच में आपकी energy बदल गई।
और वो energy जो थी वो इतनी नेगेटिव हो गई कि उसने नेगेटिव चीजों को अट्रैक्ट करना शुरू कर दिया। आप अपने थॉट्स के बारे में कई बार कुछ ना करें, अगर समाधान चाहते हैं तो बैठा करें और देखा करें कि मैं मेरे पास किस तरह के थॉट बार-बार आ जाते हैं और मैं उन्हें किस तरह से हैंडल करता हूं या करती हूं। इतनी सी जानकारी आपके क्वांटम लेवल पर, आपके सूक्ष्म लेवल पर आपकी जान बचा देगी। दूसरी चीज, आपके पास दूसरी बड़ी चीज है आपकी पहचान। जो आई के साथ वर्ड बोलते हैं ना, I am Ram Verma, तो ये मेरी सोशल आइडेंटिटी है। I am Hindu, तो ये मेरी रिलीजियस आइडेंटिटी है। I am a poor person, ये मेरी फाइनेंशियल आ गई। I am a victim, ये मेरी अपनी अंदर की एक और आ गई। I am diabetic एक और आ गई। अब ये देखिए कि जो आपकी क्वांटम आइडेंटिटी है वो क्या है। एक तो आपकी बड़ी आइडेंटिटी है कि भाई आपको सारी दुनिया कहती है जी आपका नाम Ram Verma है, ये तो आपकी बड़ी आइडेंटिटी लोगों को दिखाई दे रही है। सूक्ष्म आइडेंटिटी आपकी क्या है? वो आइडेंटिटी जिसको आप आज तक नहीं जी I mean बता पाए, लेकिन आप अंदर खाने जानते हैं। और वो आइडेंटिटी अगर कहीं भी नेगेटिव है कि मैं विक्टिम हूं, मैं रिजेक्टेड हूं, मैं सताया हुआ हूं, मैं मिजरेबल हूं, मैं संकटों से घिरा व्यक्ति रहा हूं, मैं तो बिल्कुल रिजेक्टेड हूं लाइफ में, तो ऐसी सूक्ष्म आइडेंटिटी जो आप ले रहे हैं, कृपया इनको इमीडिएटली हैंडल करें और बाहर निकालें। आप गाली दे रहे हैं यूनिवर्स को, यूनिवर्स ने ये आइडेंटिटी आपको नहीं दी, इन्हें आप छोड़ दीजिएगा। तीसरी चीज है कि कई बार आपको यह पता होना चाहिए कि मेरे लिए इंपॉर्टेंट क्या है। आपको यह तो पता है कि भाई मेरे लिए मनी इंपॉर्टेंट है, और ये वीडियो अगर देख रहे हैं तो आप कहेंगे मेरे लिए हेल्थ भी इंपॉर्टेंट है, और कई बार आप ये भी कहेंगे कि मेरे लिए रिश्ते भी इंपॉर्टेंट है। लेकिन याद रखिएगा, इनके परे भी आपके सूक्ष्म इंपॉर्टेंस क्या है। कई बार ऐसा नहीं हो रहा है क्या कि अच्छा भला रिश्ता चल रहा है और आपको गुस्सा आया, पैनिक आया और आपने खराब कर दिया। इसका मतलब है सूक्ष्म रूप से आपके लिए यह भी इंपॉर्टेंट है कि आप रिश्ते में डेंट मारो, यानी कि गंगा जल में थोड़ा सा कीचड़ जरूर मिलाओ। आप इन सूक्ष्म क्वांटाज को जरूर पकड़िए, सूक्ष्म उस, उस, उस थॉट को जरूर पकड़िए। और चौथी चीज है कि आपके लक्ष्य क्या हैं, जो क्वांटम गोल्स आपके हैं। कई बार आपको कहेंगे कि पैसे के गोल है मेरे पास, तो बड़े गोल हैं, सब लोग आपकी गोल सेटिंग कराते हैं। आज मैं इन गोल्स के बीच में से एक गोल निकाल के लाऊंगा। कहीं ऐसा तो नहीं कि आप बिना मतलब कई बार बोर हो रहे हैं। बोर क्यों हो रहे हैं? कई बार बिना मतलब तनाव में आ रहे हैं, क्यों हो रहे हैं? जब ये आपका गोल ही नहीं था तो इनको पूरा क्यों कर रहे हैं? क्योंकि ये आपके बाकी गोल्स के बीच में से छोटे-छोटे क्वांटम गोल्स पड़े हुए हैं, और कई बार यही चीज आपका माइंड उठा लेता है। आपको ध्यान रखना है। समाधान क्या है फ्रेंड्स? समाधान यह है कि आपकी अवेयरनेस आज बताइए। इन चार चीजों पर आप आज से अपने आप को स्कैन करें, और जैसे ही पाएंगे ऐसा लगेगा कि यार आप तो पूरी तरह से बड़ी से बड़ी बीमारी से निकल सकते हैं।
इतनी ही जानकारी चाहिए बस आपको। और अगर इससे आगे बढ़ना चाहते हैं तो आप एक चीज देखिएगा, वो ये है कि difference of emotion, difference of vibrations कहूंगा मैं। कई बार आप देखिएगा, आप कहेंगे कि कई बार मैं बड़ा खुश रहता हूं, तो आप खुश हैं तो यहां पर हैप्पी हैं, तो आप यहां पर जब भी हैप्पी हैं तो यहां पर आप पॉजिटिवली वाइब्रेट कर रहे हैं, ठीक है ना, आपके अंदर की पॉजिटिव है। लेकिन कई बार इसका जस्ट अपोजिट है, यार मैं आज बहुत डाउन फील कर रहा हूं। चलिए ये भी थोड़ी देर के लिए है। यहां सब लोग आपसे कह दें अरे डाउन ना फील किया करो, हैप्पी रहा करो, इतना आप मान लेंगे। आज मैं इन दोनों की बात नहीं करूंगा, मैं बात करूंगा कि इन दोनों के बीच में, इन दोनों के बीच में वो कौन से सूक्ष्म क्वांटम सेंसेशंस हैं जो आपको तंग कर रही हैं। कई बार आप कहते हैं सर बोर्डोम है, कई बार आप कहते हैं फ्रस्ट्रेशन है, कई बार आप कहते हैं कि सर ना गुस्सा है ना प्यार है, हल्की सी इरिटेशन है। कई बार आप कहते हैं यार मैं पता नहीं कैसा लग रहा है। ये जो क्वांटम सेंसेशंस हैं आपकी, कभी आपने इनको पकड़ा है? याद रखिएगा, आपकी वाइब्रेशंस, आपकी energy, आपके न्यूरॉन्स, आपकी एक एक सेल के अंदर की जो energy है, उनके बीच में जो energy का नेटवर्क है, जो इंटेलिजेंस का नेटवर्क है, वो इनसे ही तो प्रभावित हो रहा है। बस इसका तो आपको पता है, इसका भी पता है, लेकिन इसके बीच में तो आप इस डिफरेंस को देखें कि इस डिफरेंस के बीच में मैं किन किन अपनी इस क्वांटम सेंसेशन का शिकार हो रहा हूं। और ऐसे में बहुत दिन नहीं लगेंगे, आप पांच मिनट के लिए बैठ जाया करें कि आज दिन भर मुझे को, कौन से मेजर थॉट आए हैं, या मैं अगर मैं देखूं तो मुझे कौन कौन सी मेजर सेंसेशंस आती हैं और वो उनको समाधान कैसे करेंगे। अब मैं इसका समाधान भी बता देता हूं। समाधान का मीनिंग है कि जो भी सेंसेशन आपको आ रही है वो आपको एक संदेश देना चाहती है, संदेश देना चाहती है। मान लेते हैं आपको इरिटेशन हो रही है, तो इसका मतलब है सही इरिटेशन ये कह रही है कि भाई आप शांत हो जाओ और जहां से इरिटेशन आ रही है उस चीज को रिजोल्व कर लो, उसका समाधान कर लो। इतना सही तो करना है बस। लेकिन अगर हम अपने आप को ऑब्जर्व नहीं करेंगे तो ये तो वही वाली बात हुई कि पेड़ की जड़ में तो हमने विष डाल रखा है और इंतजार कर रहे हैं कि ये जो फल आएंगे ये मीठे आ जाएंगे, ये मीठे नहीं आएंगे। और फिर हम कहते हैं जी फलों को ठीक कर दो, तो बीमारियां तो फल हैं हमारे पेड़ के, प्रॉब्लम तो जड़ में है। और इसके बाद अगर आगे बढ़ना चाहते हैं तो आपको नेक्स्ट है रेजिस्टेंट क्वांटास, रेजिस्टेंट क्वांटास, इनके ऊपर काम करना पड़ेगा। यानी कि आपके पास कुछ प्रतिरोधात्मक, प्रतिरोध खड़ा करने वाली कुछ आई मीन क्वांटम है, ठीक है ना। आपके पास कुछ ऐसी चीजें हैं जो एकदम से आपकी पॉजिटिव quantum healing के लिए आपको सपोर्ट नहीं कर रही है।
याद रखिएगा, मैं उनके बारे में भी बात कर देता हूं। वो याद रखिएगा, कोई ना कोई आपके पास कॉजेज हैं कि आप किसी पर्टिकुलर जगह पर जाकर अचानक अपना मूड खराब कर लेते हैं और आपका इसको ज्ञान भी है, पर कभी आप उस चीज को रिजोल्व नहीं कर पाए। और मैंने अक्सर लोगों को देखा है कि कई बार वो किसी भी घटना को याद करके, किसी आदमी को याद करके, किसी आदमी के कहे हुए शब्दों को याद करके उस स्थिति में पहुंच जाते हैं जहां पर पूरी शरीर, पूरी बॉडी उनकी कांपने लगती है डर में। और ये कॉजेज ये क्रिएट कर रहे हैं आपके लिए डर, आपके लिए डिप्रेशन, और याद रखिएगा यही आपके लिए स्ट्रेस क्रिएट कर रहे हैं। और इन्हीं को अगर बदल दें तो यही सब चीजें क्या किस में कन्वर्ट होती हैं? आपकी बीमारियों में। ऐसा कोई आदमी ही नहीं मिलेगा जिसको कोई बड़ी बीमारी चल रही हो और ये चीजें उनके अंदर ना हो। ये पहला रूल है। आप अपनी फाउंडेशन पर जाकर देखिएगा, बिल्डिंग ऐसे ही नहीं हिल रही। बगैर अर्थक्वेक के अगर बिल्डिंग हिल रही है तो भैया फाउंडेशन में गड़बड़ है। इतना सा काम करेंगे और इतना सा काम करने के बाद अब अगला एक चीज सोचिएगा, यहां पर एक रेस्पॉन्सिबिलिटी लेनी होगी आपको। अगर आप quantum healing की बात करें, रेस्पॉन्सिबिलिटी, और वो ये है फ्रेंड्स के जो भी आपकी जो भी आपकी वाइब्स हैं इस टाइम, जो भी आपकी वाइब्रेशंस हैं, चाहे वो पॉजिटिव है या नेगेटिव है, याद रखिएगा ये ऐसे ही नहीं आई। याद रखिएगा इसकी जिम्मेदारी आपकी है और जहां पर भी आपका फोकस होगा वही वाइब्रेशन आपकी बॉडी में अंदर आ जाएंगी। अगर आपका फियर के ऊपर, अगर डर के ऊपर फोकस आ गया तो यही है, यही होगा कि अंदर भी डर आ जाएगा। इसी वक्त अगर मैं कहूं थिंक ऑफ अ कोबरा, एक कोबरा के बारे में सोचिए जो आपकी तरफ इतनी, मैं पूरा भी नहीं बोलूंगा कि आपकी बेचैनी बढ़ गई है, यानी कि आपकी वाइब्रेशन मैंने क्रिएट भी कर दी है। लेकिन आज आई मीन अगर आप बाहर देखें तो दुनिया आपको रोज क्या कह रही है, डायबिटीज ठीक नहीं होती, डायबिटीज ठीक नहीं होती, डायबिटीज। वो ये नहीं कहेंगे कि आप हेल्दी कैसे रहेंगे, हेल्दी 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 के वर्ड कम आ रहे हैं। जिसने अस्पताल बने हुए हैं वो सिर्फ हमें ये याद दिलाते हैं कि बीमारियों के लिए ये चीज बनी हुई है, सेहत के लिए कोई नहीं बना हुआ है। अगर आप ऑलरेडी हेल्दी आदमी हैं और किसी डॉक्टर के पास जाएं, सर मुझे और हेल्थ अच्छी करनी है, तो वो चौंक जाएंगे, अरे तुम हेल्दी हो तो मुझे भी बताओ कैसे हेल्दी रह जाता है, मैं तो बीमारी को ठीक कर सकता हूं। हेल्थ को पाना और बीमारी को ठीक करने में बहुत जमीन आसमान का फर्क है। तो याद रखिएगा, जैसे ही आप बीमारी के बारे में सोच रहे हैं, अब क्या हो रहा है कि लोगों को cancer के नाम से डर लगने लगता है और कहते हैं राम सर ये नेगेटिव वर्ड क्यों बोल रहे हो? मैं कह रहा हूं ये तो नाम है बीमारी का, नेगेटिव तो और पॉजिटिव तो आपने सोच रखा ना, क्योंकि आपने अपने फोकस से अपनी वाइब्रेशंस को बिगाड़ रखा है।
तो अब आप देखिए कि आपका फोकस कहाँ है। बस अगर आपका फोकस हेल्थ पर है, आपका फोकस चमकते हुए चेहरे पर है, आपका फोकस आंखों में ग्लो है, आपका फोकस बढ़िया है, आपका फोकस energy पर है, आपका फोकस लोगों के साथ दयालुता के साथ जीना है, आपका फोकस नोट कमाना है, आपका फोकस अगले सौ साल जीना है, तो ये मिल जाएगा। और आपका फोकस हो गया कि मुझे डायबिटीज ना हो, मुझे मोटापा ना आए, मुझे स्ट्रेस ना हो, मुझे पैनिक अटैक ना पड़े, ये मुझे तंग ना करे, बस यही वाइब्रेशन अब आपके अंदर आएगी और यही वो आपका फैक्टर है जो quantum healing को मारता है। समाधान यही रहेगा कि आप अपने फोकस के प्रति बहुत चेत, आई I mean mean, सतर्क हो जाएं। जितनी भी बीमारियां लोगों ने पाल रखी है उससे पहले उनका फोकस हंड्रेड परसेंट बिगड़ा है, हंड्रेड परसेंट बिगड़ा है। कोई आदमी ऐसा नहीं मिलेगा जिसको हाइपोकॉन्ड्रिया हुआ, यानी कि बीमारियों का मौत का डर लगा हो और उससे पहले उसने इन सब चीजों के थोट ना लिए हों। कई बार लोग कहते जी मैंने अपने माता जी को अस्पताल में बीमार पड़ते देखा है, मैं अस्पताल में गया तो वहाँ चीख पुकार देखी, मैंने बगल वाले को मरते हुए देखा, इसको मैंने चिल्लाते हुए देखा और सर लगा मुझे मैं भी इसी में आ गया हूँ। बस आपका फोकस कहाँ चला गया? उन्हीं बीमारियों पर और उसी परिणाम पर। तो अब आप कौन सी वाइब्रेशन लेंगे? नेगेटिव लेंगे और वही अट्रैक्ट करेंगे। यही quantum healing है। और अगर आप इसकी बात करें तो अब अब, अब इसके आपको एक समाधान और दे रहा हूं। एक समाधान यह है कि अपनी इमोशनल सेट पॉइंट को डिफाइन करें, इसे याद रखें, ये बहुत इंपॉर्टेंट है और ये हर जगह यही बताया गया, उस किताब में भी बार बार इसी का जिक्र हुआ है। आप कई बार देखा करें कि मैं किन किन इमोशंस पर जो नेगेटिव हैं उन पर रहता हूं और कितनी देर रहता हूं, और एक सेट करें अपनी इमोशन को कि भाई मैं जल्दी ही इनसे उतरकर पॉजिटिव इमोशंस अपने लिए रखें पांच सात, कि मैं जल्दी ही इनसे बाहर आ जाऊंगा। मान लेते हैं आप, मैं एक पार्टिसिपेंट को जानता हूं, उसके साथ बचपन में कुछ हुआ लेकिन वो उससे बाहर ही नहीं आ पा रहा है। मैं बार बार समझाता हूं, बस वो वहीं पर उसी नेगेटिव इमोशन पर चले जाते हैं और जब उनका फोकस उसी जगह जाता है तो वो अपनी लाइफ में ना तो अच्छे जॉब को अट्रैक्ट कर पा रहे हैं, ना ही सेहत को, ना ही रिश्तों को, ना ही सोलमेट को और ना ही अपनी नींद को। और फिर वो मुझसे कहते हैं कि साहब अब बताओ मेरा इलाज क्या है। मैं कहता हूं भैया इमीडिएटली अपना इमोशनल सेट पॉइंट बदलो। और इमोशनल सेट पॉइंट का मतलब है कि जो पास्ट है उसे कहीं पीछे जाओ। और अगर मैं आपको एक समाधान दूं कि इमोशनल सेट पॉइंट को ठीक करने के लिए आपका पास्ट कई बार आपके सामने खड़ा होगा कि भाई मेरे पास पास्ट में बहुत लोगों ने तंग किया है, मैं इसको कैसे करूं। और ऐसे में आप कुछ ना करें, जिस इवेंट पर जिस इवेंट पर आपको लगता है कि आप ज़्यादा दुखी हैं, इमेजिन करो कि उस दिन वो इवेंट नहीं घटी थी, उस दिन तो तुम अपने दोस्तों के साथ पिकनिक मनाने किसी बढ़िया सी जगह पर जा रहे थे।
इस इवेंट को जो अच्छे वाली बनी, इसे बहुत कलरफुल तरीके से इमेजिन करो और जो पुरानी इवेंट है धीरे से इमेजिन करो कि उसे आप एक बॉक्स में लपेट कर किसी डेजर्ट में दफना रहे हैं या किसी नदी में बहा रहे हैं। इसे पचास बार कर लो। और उस दिन आप पिकनिक मना रहे थे, उस दिन आपने पार्टी दी थी, उस दिन तो आप डांस कर रहे थे, उसी तारीख पर जाकर आप इस इवेंट को बार बार ले आओ। जैसे ही आप ऐसा करेंगे तो उसकी जो क्वांटम जो रेजिस्टेंस था आपके बॉडी के और माइंड के अंदर पुरानी खराब मेमोरी से, वो तो धीरे धीरे कम होना जा होना शुरू हो जाएगा। और उसको जिस मेमोरी से आपने रिप्लेस किया, चूंकि उसमें एंजॉयमेंट है, उसमें हैप्पीनेस है, उसमें आपका कंफर्ट है, वो धीरे धीरे आपका बढ़ना शुरू हो जाएगा। आप पुरानी मेमोरी से पीछा ही नहीं छुड़ा लेंगे, बल्कि आप अपनी क्वांटम हीलिंग को प्रमोट करना शुरू कर देंगे। और आखिर में मैं आपको एक चीज बता रहा हूं जो उस किताब में भी लिखा है और ये सभी किताबों में लिखा है। हमारे पास कुछ एक, आप कह सकते हैं कि हमारे पास कुछ, आप ये कह सकते हैं कि लास्ट पॉइंट मेरा ये है और वो है क्वांटम कोजेस। हमारे पास कुछ ऐसे कोजेस हैं जो हमारे अंदर उस क्वांटम हीलिंग को पैदा कर देते हैं। इसकी बार बार मैं बहुत सारे वीडियो में बात करता हूं। और ये क्वांटम कोजेस एक काम करते हैं जिसका नाम है प्लेसिबो, कि इनकी वजह से हमारे अंदर एक प्लेसिबो आ जाता है जो अपने आप में एक वाइब्रेशन है हमारी माइंड और बॉडी की, और इस वाइब्रेशन के थ्रू हम किसी भी चीज को हील कर सकते हैं। तो अगर आप जीवन में सिर्फ प्लेसिबो के ऊपर काम करना शुरू कर दें और अपने प्लेसिबो को बनाए रखें तो बहुत ही बढ़िया बात है। लेकिन प्लेसिबो क्या है? It is just a vibration of belief system. आपका बिलीफ कैसे बने, और कई बार हमारे इस बिलीफ को बनाने के लिए हमारे पास क्वांटम यानी कि सूक्ष्म कोजेज होते हैं, बहुत ही सूक्ष्म होते हैं, पर हम उन्हें कई बार भूल जाते हैं। मैं इस वीडियो में आपको उनके बारे में बताऊंगा, आप उन्हें जानते हैं। पहली चीज है आपकी प्रेयर, कि आप हमेशा अगर कोई भी आप किसी भी धर्म में आप विश्वास रखते हैं तो प्रेयर का सहारा जरूर लें। प्रेयर बेसिकली हमारे कॉन्शियस माइंड से, लॉजिक माइंड से अपनी दीवार को तोड़ते हुए अनकॉन्शियस में चली जाती है। जब भी हम प्रे करते हैं उस समय हमारा कॉन्शियस माइंड कोई डाउट नहीं रहता और हम डायरेक्टली अपने प्लेसिबो को क्रिएट कर रहे होते हैं। हमारे अंदर की वाइब्रेशंस बढ़ जाती हैं। यह भी पाया गया है कि जब प्रेयर के बाद जो भी आपके रिचुअल हैं, ताली बजाना हो, कीर्तन गाना हो या किसी तरह से आप अपने डिफरेंट और रिचुअल को करते हैं, तो ये पाया गया है कि उसके बाद इमीडिएटली आपकी जो बॉडी की energy है, ऑरा है, वो डिफरेंट होता है। इसका मतलब है आप उस समय हील हो रहे होते हैं। ऐसे ही आपके पास कुछ जगह है, आपके पास वो जगह हो सकती है कि आप, आपका गांव हो, आपके बचपन की जगह हो, भले ही आप वहां ना जाएं, पर आप उन यादों को एक बार इमेजिन करना शुरू कर दें कि जहां पर आप खुश रहा करते थे, उन जगहों पर, उन स्कूल्स में, उन लोगों के साथ, तो लोग भी आ सकते हैं, पीपल भी है, उनके चेहरे याद करो, उनके साथ जो समय बिताया है, उनके साथ जब आप ऐसा बैठकर उस विजुअलाइजेशन को एंजॉय करते हैं तो आप अपने क्वांटम ट्रिगर्स को, क्वांटम कोजेज को एक्टिवेट करते हैं। और याद रखिएगा, एक बार आपकी बॉडी नेगेटिव क्वांटा से निकलना शुरू कर दे, बेकार के उन तथ्यों आई मीन energy से निकलना शुरू कर दे, तो उसे एक रिलीफ मिलता है। और माइंड और बॉडी की एक खास बात होती है, जिस चीज से आपको रिलीफ मिलने लगता है, आपका माइंड आपको बार-बार उसे करने के लिए प्रेरित करता है ना, कमाल की बात। तो ये क्वांटम हीलिंग का जो मैंने आज आपके साथ सात आठ पॉइंट बताए हैं, इनको आप अप्लाई करना शुरू करें और आप पाएंगे कि आपकी बीमारियों का नाम छोड़ दें आप थोड़ी देर के लिए, बस आप अपने ऊपर काम करें और इन पॉइंट्स को आप पूरी तरह से नोट्स बनाते हुए एक एक को पूरा करें और आप पाएंगे कि आप एक खूबसूरत हीलिंग के मालिक बन रहे हैं। चेहरे पर आपके चमक होगी, लाइफ आपकी खूबसूरत होगी। अपना ध्यान रखिएगा। नमस्कार।